बिस्मिल्ला रह्मानी रहीम अस्सलामु आलेकुम मैं हूँ आपकी होस्ट डॉक्टर आर्या अहत और आप देख रहे हैं मैटरिनिटी मैटर्स उर्दू चैनल फेट्स आज का टॉपिक मुझे एक वीवर ने कमेंट किया था तो आज का टॉपिक जानने और उसका जवाब ज से ख्वाइश बेदार होती हैं यानि कितने दिनों में कितने दिनों के बाद उसका दिल सेक्स के लिए मचलता है और मर्द का दिल कितने दिनों में सेक्स को चाहता है यानि वो कितने दिनों में तलब महसूस करता है तो इसका सीधा सीधा तालुक इस बास से है कि न्यू कप ठीक है अब एक जो औरत थे ठीक है उसके जो है मन्त में चार से पांच दिन या छे दिन पीरिट्स में निकल जाते हैं बाकि पाज़ते हैं 24-25 देन उसमें उसकी बाड़ी को त्यार होना होता है नेक्स्ट मन्त के लिए और उसमें हैज़ा जो है उसमें 15 दिनों में एक की बार में बच wanna बचादानी में आता है जिसकी व्याओध से ओरत की जो जिन्सक् cancelled है वो महीने में एक बार जादा से दो बार चागती है जबके औरत के मुकाबले में मर्द के अंदर तौलीदी जरासिम बहुत ज़्यादा होते हैं अगर मैं ये खहदूं कि मर्द के अंदर तौलीदी जरासिम जो होते हैं वो करोडों की दादाद में होते हैं इसलिए मर्द के अंदर हर तीन चाह दिनों में जिन से खौईश बेदार होती है और इसका दिल करता है कि वो मुबाश्रत करे शुरू शुरू में तो ये आमसी बात होती है ये जब तक हवातिन को प्रेगनेट ना कर लिया जाए ये जब तक वारत प्रेगनेट ना हो जाए इस काम को फर्द समझ कर किया जाता है तो कि डेली करना है बार बार करना है तो कि सोसाइटी के एक बोज होता है कि एक बेबी जो है वो सबके सामने आ जाना चाहिए ये हमारे हाँ successful married life की निशानी समझा जाता है ये सोचे वगयर के daily sex करना, जादा करना, बार बार करना, help पे कितना बुरा असर डालता है औरत के अंदर क्या चीज़ की कमी हो जाती है, उसके अंदर vitamins की, calcium की कमी हो जाती है other side पे मर्ड की सहत भी मतासर को जरूर होती है ल्ह Π dream के अंदर जो तौलीडी जरासिम होते हैं वो कडोडों की तादात में होते हैं उसके अंदर जिनसी खौईच होती है, वो औरत की पनिजबत बहुत ज़्यादा होती है इसके लिए इसकी रख़ पर बहुत ज्यादा बुरा असर नहीं पढ़ता है जबकि औरत की सहर्थ पर बहुत बुरा असर पढ़ता है इसलिए जरूरी है कि आप एक दूसरे के जन्सी मज़ाज को समझें एक दूसरे को इतना वक्त दें, इतना स्पेस दें वो आपके लिए by heart ready हो, यह में को उसका physically वो आपके पास है और heartly वो आपसे दूर है, तो नहीं एक दूसरे को इतना वक्त में, को by heartly आपके नजदी का है और आपके साथ उन नमों को, उन पलों को enjoy करे, लज़त महसूस करे, तस्कीन हासल करे, होता क्या है हमारे हाँ के शोह यह इशो न नाराज न था है, कि हमारे हां यह समझत लता है, कि शोहर को काबू में रखने का सिर्फ एक यही तरीका है, अब क्या है कि दोनों जो इशोए वो बीवी को इस बात के लिए के बीवी एन ना समझा है, कि मेरा शोहर मुझे time नहीं देता, या सकाहभिनी थारा य भी हुकम दिया गया है लेकिन ये जो ये ना हो कि उन लहमों को अंज्वाई करने के बज़े आप कुफ्त का शिकार हो जाए जब बेजारिया से और सिफ एक दूसरे के लिए ये काम किया जाता है तो फिर जो है वो कुफ्त और बेजारी का अंसर या चिर्चड़ापन आ जात हैं फिर बीवी की ताने बाजिया होती है कि भाई मैं आपकी कौश्च पूरी ने करती जो आपने दूसरी औरतों के पास जाना शुरू कर दिया है जिसकी वज़ासे घर जो पुरा डिस्टप हो जाता है और नौबच जो तलाग तक आ जाती है एक्चुली क्या होता है कि औ परोबात घर नगी रहुआ है एक है हलधी सेक्स के लिए किस तरीके से हलधी रहा जा सकता है हलधी सेक्स विंस के वो सेक्श्वल रिलेशन शिप जिससे मियां और बीभी आपस में तालुक कायं करके एक दूसरे से साटिसमाइब हो जाए एक उस चीजस से सुरूर आजिए करें उस चीज़ से मस्ती हासल करें उस चीज़ से तसकीन हासल करें यह ना हो कि कोफ़तर बेसारियत का शिकार हो जाए तो प्री वेडिंग इंफॉमेशन या सेक्श्वल इंफॉमेशन के लिए मैं एक और वीडियो बनाऊंगी और अपने चैनल पर पोश्ट करूंगी तो द मज़िस दच्चा बच्चा से मालूमात और जिंसी मसाय से आगाही के लिए मेरे चैनल मैटरनटी मैटर्स उर्दू को जरूर सबस्क्राइब कीजिए और बैल आइकन को क्लिक कीजिए और मेरी वीडियो को अपने फ्रेंट्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा तो देखते मैटरनटी मैटर्स उर्दू चैनल अब इजासत दीजिए आपकी होस्ट डॉक्टर आलिया आहद अल्लाहाफेज